गुदू मोर्डिंग टोलोफ यू आज हम थोड़ा सा सोर्ट में देखेंगे क्या-क्या फॉर्मूले आते हैं टैन्थ क्लास की इलेक्रिसिटी चैप्टर में ठीक है भी तो पहला फॉर्मूला है वोल्टेज का वी तो वो होता है वे हमारा डबलू अकॉन में क्या हो यानिक अगर पैरलल के अंदर रेसिस्टेंस हैं सिरीज के अंदर तो होते हैं इस तरह से पैरलल के अंदर हमारे होते हैं इस तरह से उपर और एक ऐसे निक्षे ठीक है यह होते हैं पैरलल के अंदर तो उनके निकालने का फॉर्मूला है वन अपोना आरवन प्लस वन अपोना तो जितने भी रेसिस्टेंस होंगे उनको ऐसे हम एड़ करते जाएंगे अगला है विम्हारा रेसिस्टेंस का फॉर्मूला अर इस मुल्ड में रो डो त में एल अल इस डा लेंग ए एलिया और और रो है अमारे नुमेरिकल जितने भी आते हैं इलेक्ट्रिसिटी चर्टर से 10 गलास में इहीं से सम्मधित पुछे जाते हैं अगर वोल्टेज से सम्मधित बाते हैं क्या ध्यान रखने वे वोल्टेज जो होता है उसको हमेश्या हे वह हमेश्या दूसरा Means कर। रहता है होता है हो याद रखेंगे बौिए दूसरा जो current जो होता है यह तो होता है वोल्ट मेटर के लिए दूसरा जो हमारा current है अगर हम current की बात करें तो current को major करने के लिए emitter लगाते हैं और जो emitter जो होता है वो हमेश्या series में लगाया जाता है किसमें लगाते हैं भी? series के अंदर और इसका जो resistance जो होता है वो बहुत low होता है resistance low होता है यानि कि हम जैसे कि यह हमारे पास में कोई भी battery है भी positive और यह हमारा negative यह कोई हमने battery लगा दे वही और इसके अंदर जो emitter लगाएंगे वो यहां लगा देंगे और जो voltmeter है वो हम क्या करते हैं यहां कुछ भी जैसे हो गया अगर यह हमारे पास में कोई resistance है यहां पर हमने कोई battery लगा रखी है तो यहां पर लगाएंगे वोल्टे इसको इसको बोलते हैं पैरलल में लगाएंगे तो यह हमारा voltmeter और इससे समंदेटर में है उससे समंदेटर में वन वोल्ट को डिफाइन करना आ जाए कि यहां से यहां तक लेके गए तो हम कहाएंगे कि भी 1V electric potential और potential differential ब्ल्ट ब्लट कभ कहेंगे जब हमाने एक कुलाम चार्ज और एक सेकेंड में पास हो घ्या है यह यह कहें भी इस प्रिंट एक से एक कुलाम चार्ज पास हो गया तो हम कहेंगे वी वोल्ट मेंटर के बिद थान गाइक वोल्ट मेंटर की किषमेट विद्ध हैं तो और दो इसे ब्लट करते हो भी आमिटर वोल्ट की होती हैं तो वन ओम को ढूर करना आज़े जब किसी भी वायर के अंदर एक वोल्ट आपकी वोल्टेज गा रही है और एक ampere current इसमें पास हो रहा है तो हम कहेंगे कि 1 ohm इसका resistance अगर आपको इसका 2 दे दिया ये 3 दे दिया तो आपको आरज टोटल रेसिस्टेंस बुझ लेगा तो आप बता देगे 2 पलस में 3 5 बिल्कुल आसान वे 5 ohm आजाएगा अगर आपको इसमें आजाए कि इसका 2 दे दिया इसका 3 दे दिया और दोनों का फुझरे पी टोटल रेसिस्टेंस बताओ इसका 2 दे दिया इसका 3 दे दिया तो आजाएगा 1 अपोन आरपी इसकुल टो में 1 अपोन 2 पलस 1 अपोन 3 यह हो जाएगा हमारा 6 LCM और उपर 5 एक तो लगा दिया स्रीज में और दो लगा दिया पैलल में तो इनका टोटल आएगा ठीक है और टोटल कितना आएगा इनका टोटल आएगा वहीं 1.2 तो 1.2 के अंदर इसका मालेजिक 2 है तो दोनों को एड़ कर देओ ती आजेगा 3 पॉइंट में 2 कि पांसवाजों क्युष्टन इस विसे सम्थ इतकाफी और आपकी आर इस वोडेट रू डोटल आपून की है तो ल इस था क्या बताए था कोई भी वायर है कोई भी राइन है और उसकी लेंद मालेजिक 1 है एक मिंटर ले लेले या कितने भी लेले ऊपले हैं तो इसे आपका 100 cm होता है और अगर हम mm की और मिटर की अगर रिलेशन की बात करें तो एक मिटर के अंदर 10 की पावर माइनस 3 आपका एक mm is equal to 10 की पावर माइनस 3 मिटर होता है ठीक है यह चीज़े हम ध्यान रखेंगे एरिया का जो फार्मूला होता है माले यह हमारा वायर है और यह जो एरिया और आगे गा उसका फॉर्मूला होता है पाई आर सुकेर या पाई डी सुकेर अपॉन में 4D is the diameter R is the resistance ठीक ह aste paper में तो हम Resistance के बराबर कर शे को में दोनें को हमारे पास में कोई ऐसा 2 आजाये जिसके लैंख और को एक किests एक वेस마 छव तो हमोसे ही यह हुक्त है नोजिए डilidот कर दिएनिधों कि रोड़ की वेलनव गंदिए तो हम उसक्षा प्रेंगे तो आगर रोकी जब से ज्यादा है धोम कि इनसूलेटर जैसे की रबड़ है पिलस्टिक जलुर है कोपर है अलुमिनियम है यह सारी का अग्ण Сов! जिसमें इसी अच्छी इलेक्टिसिटी पाज हो जाए और इसमें इलेक्टिसिटी पाज ना ओ स्कून क्या भोलेंगे वे उसको भूलेंगे इ यह आपको करके देख सकते कोई नहीं समझ मैं तो पुछे पता सकते हैं इससे अगला है चैगा अग्भी जो भी आई है तो उसमें आपको वोल्टेज दे दिया जाता है करेंट दे देगा और पावर को शेगा तो बता देंगे पावर रेट ऑफ वरक डन इज गाल पावर पावर की जो इनट होती है वह वाट तो वन वाट इस वह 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 याद रखना वी आई टी होता है तो वरक अपन टाइम क्या हो जाएगा टी से टी डिवाइट तो वी आई आई अगा इसलिए एक फार्मला आ जाता है कि हमारा वी ठीक है और आई के जगे अगर हम आई के जगे यहां से हम अगर पुट कर दें वी अकॉन में आर तो यह बन जाएगा वी सुकेर अगर हम वी के जगे पुट कर देंगे वी आई आर वी के जगे पुट कर दिया मैंने यहां पर आई आर ठीक है वी आई था ना तो वी के जग का हैवे हीट से संबन दित आई सुकियर आर्टी अच्छा एक और बात बताता हूं पावर जो होती है ना उसमें एक फार्मला यह भी बन जाता है वह वन यूनिट के बराबर होता है और उसमें 36 लाग जूल होते हैं कितने जूल होते हैं 36 लाग यह लिए कि थ्री पॉइंट में थ्री पॉइंट के अंदर 6 इंटो में 10 की पावर 6 जूल होते हैं यह भी हम याद रख सकते हैं ठीक है वह सकता है आपकी इसमें हो ना हो लेकिन वन और स्पावर जो होती है वह होता है वह 740 वाट यह आप याद यह आप के आपकी हो जाते हैं उसके बाद आज आजाता है उसके आपका heat as feasible to में हापका i2 rp आपका आई सुकेयर आर्टी यानिकि हीड उतनी ही जादा प्रदूस होगी किसी भी वायर के अंदर मान लेजिए कोई वायर है और उसमें से करंट पांस हो रहा है तो इसे हमारी प्रेस जो होती है वह इसी इलेक्ट्रिसिटी का जो हिटिंग इफेक्ट उसी समझ देता है ठी क्यों कि वह उसके अंदर निक्रों कुछ क्वाईल होते हैं ठीक है तो वह क्वाईल की रेसिस्टेंस उनने का ज्यादा होता है तो उसी कारण चे वह उसमें हीटिंग इफेक्ट इफेक्ट देखाता है तो ही डैक्क ली पर्कॉसंगल होगा आई सूपियर एज डैक्ली पर प्रेडूस होगी और जितने टाइम ज्यादा तक हम पास करेंगे उतनी ही हमारी हीट ज्यादा होगी इसलिए कई पर हम देखते हैं कि मोटर गरम हो जाती है तो यह हीट का फॉरूला है मेमारा यह इसतरह सेअ सिंबल है है दो या दो से ज्यादा जो सिल होते हैं उन से हम बनती है मतरा स्यानः शाल का सिलिए का सिंबल यह इस तरह से होता हुए और ऐसा एसी टेंस पर राएसे सब और बीच में डोट लगा दो कि ओन हो गया है है तो यह हमारे हमें अधिर है तो तो यह तो यह आद करने पड़ेंगे तो याद कर सकते हैं और एक हम parallel के अंदर जोड़ें तो क्या मतलब फरक होता है इसके अंदर हमारे घरों में जो light होती हो parallel combination वाड़ी होती है मतलब अगर एक बलब खराब होगा तो इसका मतलब यह नहीं कि सारी light खराब हो जाएगी लेकिन अगर स्रीज में जोड़ रखें कहीं चीज़ें तो एक चीज खराब होएगे तो आगे current नहीं जाएगा और कोई वी चीज नहीं जाएगी ठीक है वही तो यह स्रीज में और parallel में फरक होता है ठीक है तो यह चीज़े थी वही अमारे electricity चैप्टर के अंदर जो खास खास चैप्टर के अंदर जो आपको कोई चीज ऐसी है इस चैप्टर के अंदर जो आपको नहीं समझ में आती हूँ जैसे कोई numerical है यह आप अच्छे से याद कर लो सारी numerical कवर हो जाएगी इसी से सम्म ठीक है ठीक है ना ओके बाई जैने